विद्यार्थियों, आज हम बीए पार्ट सेकंड के प्रथम प्रश्न पत्र रीतिकालीन काव्य में बिहारी के कुछ दोहों की व्याख्या करेंगे। इससे पहले के ई व्याख्यान में आपको बिहारी के सामान्य परिचय से परिचित कराया गया। बिहारी किस काव्यधारा के कवि हैं, क्या उनकी विशेषता है, कौन सी उनकी रचना है, इसकी सामान्य जानकारी आपको करा दी गई है। बिहारी रीतिकाल के एक विशिष्ट कवि हैं, रीति सिद्ध काव्यधारा के कवि हैं और बिहारी सतसई उनकी एकमात्र रचना है जो उनकी कवित्व का आधार है, उनकी ख्याति का आधार है। तो आपके जो पाठ्यक्रम में दोहा है, उस दोहे का मैं वाचन करती हूँ और उसके बाद में उसका अर्थ स्पष्ट आपको करूँगी। मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोय, जा तन की झाई परे श्याम हरित दुति होय। मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोय, जा तन की झाई परे श्याम हरित दुति होय। प्रस्तुत दोहा है वो बिहारी सतसई का प्रथम दोहा है और इसमें राधिका और श्याम का स्मरण किया गया है। हमारी कवि परिपाटी है कि वो काव्य आरंभ में मंगलाचरण करते हैं। मंगलाचरण अर्थात अपने आराध्य देव, अपने इष्ट देव का स्मरण करते हैं ताकि ग्रंथ की निर्विघ्न समाप्ति हो, किसी प्रकार की कोई बाधा उपस्थित ना हो। बिहारी उसी परिपाटी का अनुसरण करते हुए अपने इस प्रथम दोहे में राधा को स्मरण करते हैं। राधा भी कौन सी? नागरी राधा, चतुरी राधा को स्मरण करते हैं अर्थात, और उन राधा का जो प्रभाव है वो श्याम पर भी पड़ता है, तो श्याम से अधिक वो राधिका को अपना आराध्य मानते हैं और उनको ही स्मरण करते हैं। तो इसमें जो दोहा है इसमें श्लेष अलंकार है और शब्दों के एकाधिक अर्थ निकलते हैं, तो मैं उनका आपके समक्ष स्पष्टीकरण करती हूँ। मेरी भव बाधा हरो, भव बाधा अर्थात सांसारिक विघ्न, सांसारिक कष्ट, भव मतलब संसार और बाधाएं विघ्न, भव बाधा संसार या सांसारिक जीवन में उपस्थित होने वाली नानाविध विघ्न बाधाएं, दुख, दारिद्र्य, चिंता आदि। झाई, झाई शब्द के यहाँ पर तीन अर्थ किए गए हैं। झाई से पहला अर्थ है परछाई, दूसरा है उसकी झांकी या झलक और तीसरा अर्थ इससे निकलता है ध्यान।
इसी प्रकार परे शब्द का भी तीन भावार्थ यहाँ पर होते हैं, तीन उसके यथाक्रम अन्वित होते हैं। झाई पढ़ने के संदर्भ में इसका अर्थ अन्वय होता है, तन पर पड़ने से, दृष्टि में पड़ने से और हृदय में पड़ने से। इसी प्रकार जो श्यामू शब्द दोहे में आया है, उस वह भी तीन अर्थों में प्रयोग में हुआ है। पहला अर्थ है श्याम वर्ण वाले श्री कृष्ण, दूसरा है श्री कृष्ण और तीसरा काला रंग वाला पदार्थ। अर्थात जो कलमश है, पातक है, दुख दारिद्र्य आदि है, उनका रंग कवि परिपाटी के अनुसार काला माना गया है, श्याम माना गया है। हरित द्युति होए, हरित द्युति इस शब्द के भी दोहे में तीन अर्थ ग्रहण किए गए हैं। प्रथम अर्थ है प्रथम अर्थ है हरे रंग वाला, दूसरा है हरा भरा डहडहा अर्थात प्रसन्न वदन वाला, प्रसन्न मुख वाला, और तीसरा शब्द है गत द्युति हत प्रभ अर्थात तेजहीन, प्रभा शून्य। तो इस प्रकार इसमें झाई, परे, श्याम और हरिद्युति इन तीनों के, इन चारों शब्दों के तीन तीन अर्थ निकाले गए हैं। श्लेष अलंकार होने के कारण इस दोहे के अर्थ भी तीन ही प्रकट होते हैं, जिनको यहाँ आपको स्पष्ट करने का प्रयास किया जाएगा। दोहा है, इस दोहे का प्रसंग ये बनता है कि कवि ने मंगलाचरण किया है निर्विघ्न समाप्ति के लिए, अपने ग्रंथ की समाप्ति के लिए, और वो प्रार्थना करता है राधिका जी से। राधिका सांसारिक भव बाधाओं को दूर करते हुए उनकी प्रार्थना सुने। अब यहाँ पर जो प्रथम अर्थ निकलता है वो ये है कि मेरी भव बाधा हरो, मेरी सांसारिक बाधाओं को हरे राधी, राधा नागरी सोई, वो नागरी राधिका जिनके तन की द्युति पड़ने, जिनके तन की झाई पड़ने से श्याम भी श्री कृष्ण भी हरिद्युति वाले हो जाते हैं। अर्थात हे राधा नागरी, हे वही राधा नागरी, तुम मेरी भव बाधाओं को हरण करो, समाप्त करो। अब इसका एक दूसरा अर्थ यह भी निकलता है कि वही राधा नागरी जिनके तन की झांकी अर्थात झलक आंखों में पड़ने से या दिखाई देने से श्री कृष्ण भी हरे भरे अर्थात प्रसन्न वदन हो जाते हैं, वही राधिका मेरी भव बाधाओं को हरे। अर्थात राधिका अधिक प्रभावशाली है कि जो कृष्ण स्वयं ईश्वर हैं, परमात्मा है, वो भी राधिका को देख करके प्रसन्न चित्त हो जाते हैं। ऐसी राधिका मेरी सांसारिक बाधाओं का हरण करे।
कवि यहाँ पर राधिका जैसे श्री कृष्ण की अत्यंत प्रेम पात्री होने के कारण भी उनकी प्रशंसा करता है कि आप मेरी भव बाधाओं का निवारण करो। एक तीसरा अर्थ यह भी प्रकट होता है इस दोहे से कि हे राधा नागरी, वही राधा नागरी जिनके रूप का या तन का ध्यान पड़ने से, भक्तों के हृदय में वो आने से काले रंग वाले पदार्थ अर्थात सांसारिक दुख, दारिद्र्य आदि गत द्युति हो जाते हैं, आभाहीन हो जाते हैं, कलमशता से रहित हो जाते हैं, अर्थात अपना दुखद प्रभाव छोड़ जाते हैं। मेरी भव बाधा, सांसारिक दुख, दारिद्र्य, चिंता आदाओं को ऐसी राधिका हरण करे। तो यहाँ पर श्लेष अलंकार होने के कारण तीन विशिष्ट अर्थ इस दोहे से निकलते हैं। सामान्यतः इसका ये भाव निकलता है, कवि राधिका से प्रार्थना करता है कि वो राधिका मे, मेरी समस्त सांसारिक बाधाओं का हरण करे, दूर करे, निवारण करे, जिनके तन की झाई मात्र पड़ने से या झलक मात्र देखने से श्री कृष्ण भी हरित द्युति वाले हो जाते हैं, अर्थात प्रसन्न चित्त हो जाते हैं, हरित क्रांति वाले हो जाते हैं, प्रसन्न भाव के हो जाते हैं। तो यहाँ पर कवि की जो बिहारी की यहाँ पर बिहारी का ये बहुत ही प्रसिद्ध दोहा है और उनकी प्रतिभा का यहाँ पर इसमें पहले दोहे में ही प्रभाव छा प्रभाव या छाप दिखाई पड़ती है। बिहारी का दूसरा दोहा, ज्योति जोन है मैं मिली मिली गई, नैक न होती लखाए, सौंधे के डोरे लगी, अली चली संग जाए। बिहारी ने दोहे जैसे छोटे छंद में अमित भाव भरे हैं। अब यहाँ पर गौर वर्णा नायिका का वर्णन किया गया है और वो गौर वर्णा नायिका रात्रि की चांदनी में अर्थात ज्योत्सना में अपने नायक से मिलने जाती है। नायिका शुक्ला शुक्ल अभिसारिका है, अर्थात शुक्ल पक्ष में चांदनी रात में वो नायिक नायिका से मिलन के लिए जाती है, अभिसारिका है। लेकिन वो इतने गौर वर्ण की है कि बाहर का परिवेश है, वहाँ चांदनी छितराई हुई है और उस चांदनी के रंग में उस नायिका के वर्ण में कोई अंतर नहीं है और वो एकाकार हो गई है या एक में हो गई है और उस सखियों के लिए जो उसके साथ सखियाँ चल रही हैं उनका भी उसे देख पाना असंभव सा हो रहा है और इसी चमत्कार का यहाँ पर वर्णन बिहारी के द्वारा किया गया है। ज्योति जोन है जोन है अर्थात ज्योत्सना, चांदनी रात, चांदनी में। तो युवती जो नायिका है वो ज्योत्सना में मिल गई है, एकाकार हो गई है। किस लिए? अपनी गौर द्युति के कारण, अपने गौर वर्ण के कारण मिल गई है। नैक न होती लखाई, नैक तनिक भी, जरा सी भी वो दृष्टिगोचर नहीं होती है। उसके साथ जो सखियाँ चल रही हैं वो उनको दिखाई नहीं दे रही है। अब यह सखियाँ एक अनुमान से कार्य करती हैं। सौंधे के डोरे लगी अली संग चली जाई। अली अर्थात उसकी सखियाँ हैं, वो उसके शरीर से निकलने वाली सुगंध का अनुमान करती हुई, सुगंधित, सुगंध का अनुमान करती हुई उसके पीछे पीछे चली जा रही हैं और उसी से उनको पता लगता है कि हमारी सखी किधर गई है, किस तरफ ओर जा रही है। तो भाव यह है इस दोहे का कि वह युवती अपनी गोर द्युति के कारण चांदनी में कैसी मिल गई है कि वह किंचित मात्र भी लक्षित नहीं होती है। अतः उसको दृष्टि, दृष्टिपात करना या उसको लक्षित करके चलना असंभव सा हो गया है। परंतु उसकी सखियाँ हैं, वो उसके शरीर से अर्थात सुगंध जो उसके गंध निकल रही है नायिका से, उसके डोरे से लगी हुई उस डोर के सहारे ही चली जा रही है, अन्यथा उसके साथ चलने का और कोई रास्ता उनको दिखाई नहीं देता है। हो रीझी लखी रीझी हो छवि छवि ही छबीले लाल, सोन जूही सी होती द्युति मिलत मालती माल। पुनः इस दोहे में जो नायिका की सखी है वो या दूती है, वो नायिका के शरीर की सुनहरी आभा का, उसके सौंदर्य का, उसके गौर वर्ण का नायक के समक्ष उत्पन्न करती, नायक के समक्ष वर्णन करती है, ताकि उसका सौंदर्य अंकन सुनकर के उसके हृदय में नायिका से मिलने की उत्कंठा उत्पन्न हो जाए। हो रीझी ही, हो अर्थात मैं तो उस पर रीझ गई हूँ, नायिका भी रीझ गई है, एक स्त्री होते हुए भी, नायिका होते हुए अपनी सखी पर वो रीझ जाती है, ऐसा वर्णन वो नायक के समक्ष कर रही है, अपना दूती का कार्य वो कर रही है। तो नायिका की जो सखी है वो नायक के समक्ष कहती है कि मैं उस पर रीझ गई हूँ, आसक्त हो गई हूँ उसके सौंदर्य को देखकर, और तुम भी हे छबीले लाल, अपने आप को तुम छबीले समझते हो, सुंदर समझते हो, तो तुम उसकी छवि को देखकर भी तुम भी रीझ जाओगे, आसक्त हो जाओगे। अर्थात हो रीझी, मैं रीझ गई हूँ, लखी रीझी, जो भी उसको देखेगा और जो अपने आप को नायक है वो छबीली, सुंदर छवि वाला समझ रहा है, सुंदर आभा वाला समझ रहा है, वो भी उस पर रीझ जाएगा, ऐसा प्रतीत होता है। उसकी गुराई देख करके, उसकी जो पीत वर्ण की आभा से मिलते ही जो नायिका ने मालती की माला पहन रखी है, वो भी सोनजूही के समान अर्थात स्वर्णमयी हो जाती है, सुंदर आभा वाली हो जाती है। नायिका की द्युति है, नायिका की सखी है, वो नायक के हृदय में उससे मिलने की उत्कंठा उत्पन्न कार्य करती है। इसमें भी चमत्कार उत्पन्न किया गया है और अतिशयोक्ति से परिपूर्ण वर्णन लग रहा है। बहके सब जिए की कहत ठोर कुठोर लखे लखे ने छिन और छिन और से ये छवि छाके नैन। अब यहाँ पर नायक का वर्णन किया गया है, नायिका के नेत्रों का वर्णन किया गया है। बहके अर्थात अपने वश से बाहर हैं, जिन पर की अब स्वयं का नियंत्रण नहीं है। छवि छाके छवि छाके, छवि रूपी मदिरा से छके हुए, छवि सौंदर्य पान से छके हुए। तो यहाँ पर जो सखी है वो नायिका से कहती है कि तुम्हें अपना नायक के प्रति जो अनुराग है, अपने प्रिय के प्रति जो प्रेम है, उसको गुप्त रखना चाहिए, गोपन रखना चाहिए, छिपाया हुआ रखना चाहिए, अन्यथा लोग तुम्हें इस प्रेम भाव से परिपूर्ण देख देख करके क्या बात करेंगे। तो यह सारी शिक्षा अपनी नायिका से सुन करके पूर्व अनुरागिनी जो नायिका है, जो अपने नायक के प्रेम में आमग्न है, निमग्न है, वो कहती है कि मैं क्या करूं, अर्थात मेरा स्वयं पर नियंत्रण नहीं है, मेरे नेत्रों पर भी मेरा नियंत्रण नहीं है। ये छवि रूपी मदिरा का पान करके बहक गए हैं, अर्थात नियंत्रण से बाहर हो गए हैं, वश से बाहर हो गए हैं मेरे नेत्र। नायिका, नायक की छवि का इन्होंने पान कर लिया है, उसको देख करके ये अनुराग युक्त हो गए हैं और स्वयं के नियंत्रण से बाहर हो गए हैं। और ये अब इनका व्यवहार कैसा है, क्षण पर कुछ और है और अगले ही क्षण कुछ और होता है। इस प्रकार से ये नयन है सब मेरे हृदय की छिपी हुई बातों को कह देते हैं। ठोर कुठोर, ठोर उचित अवसर उचित स्थान को नहीं देखते हैं, ठोर कुठोर अवसर अनवसर स्थान उपयुक्त स्थान को नहीं देखते हैं और कहीं पर भी अपने भावों को, अपने प्रेम को, अपने अनुराग को व्यक्त कर देते हैं। तो यहाँ पर जो नायिका का नायक के प्रति अनुराग है, मतवालापन है, प्रेमोनो प्रेमोन्मत्तता जो है, उसके लिए कहा गया है कि वो कैसे हो गई है, छवि छक लिया है, अर्थात उसने पान कर लिया है। जैसा संसार में प्रसिद्ध है कि मदिरा का पान करने पर मनुष्य अपने जी की सब बात कह देता है, उसी भांति नायिका ने भी नायक के छवि का, छवि रूपी मदिरा का पान कर लिया है और उसका स्वयं पर नियंत्रण नहीं है और वो अपने भावों को, अपने प्रेम को स्थान अस्थान कहीं पर भी व्यक्त कर देती है। अब अगले दोहों की व्याख्या हम कल के वीडियो में करेंगे, इन्हें आप पढ़ें और दोहराएं। धन्यवाद।